Good morning students. Exercise 12.2 lecture second, question number 4. A chord of a circle, chord होती है जीवा, of radius 10 centimetre subtends a right angle, right angle होता है 90 डिग्री का, एट द सेंटर, केंद्र पर जो है 90 डिग्री का कोण बनाती है। Find the area of the corresponding, पहला पार्ट है माइनर सेगमेंट। माइनर सेगमेंट होता है लघु वृत्तखंड का एरिया निकालना आपको। सेकंड पार्ट में मेजर सेक्टर, दीर्घ त्रिज्यखंड का, और आपको पाई की जो वैल्यू है वो 3.14 लेनी है। तो इसकी जो है फिगर कैसे बनेगी भाई, जो सर्कल है उसकी रेडियस जो है वो 10 सेंटीमीटर है, ए बी इसकी कॉर्ड है जो सेंटर पर 90 डिग्री का एंगल बना रही है। तो हमें माइनर सेगमेंट का एरिया निकालना है, जो मैंने शेडेड रीजन दिखा रखा है ये माइनर सेगमेंट हो गया, इसका एरिया निकालना है। तो किस तरह से निकालेंगे, area of sector O A X B, इसके एरिया में से और area of triangle O A B ये सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनर सेगमेंट का एरिया आ जाएगा। तो यहाँ radius equal to 10 centimetre, angle equal to 90 degree, area of sector O A X B, formula क्या होगा, pi r square theta upon 360। इसके अंदर वैल्यूज पुट करेंगे तो ये आपके पास कितना आएगा, 78.50 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये area of sector O A X B आ गया। अब इसमें से ट्रायंगल का सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। अब area of triangle O A B क्या होगा, one upon two into O A into O B, यानी एक बटे दो गुणा आधार गुणा शीर्षलंब। तो ओ ए और ओ बी इनमें से एक बेस हो जाएगा, एक एल्टीट्यूड हो जाएगा। तो इसको आप सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 50 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेक्टर का एरिया तो ये आया और ट्रायंगल का ये आया। अब area of the minor segment equal to area of sector minus area of triangle, तो 78.50 Zero minus fifty point zero zero, ये कितना आ जाएगा? Twenty eight point five zero centimetre square. ये एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट आ गया। अब सेकंड पार्ट में आपको क्या निकालना है? मेजर सेक्टर का निकालना है। अब मेजर सेक्टर का जो एंगल होगा वो कितने डिग्री का होगा भाई? 360 में से और ये 90 डिग्री का एंगल सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो इसमें रेडियस कितनी होगी? 10 centimetre. Angle 360 minus 90 degree equal to 270। अब एरिया ऑफ सेक्टर का ही फॉर्मूला लगाना है यहाँ, तो pi r square theta upon 360। यहाँ आप वैल्यूज पुट करेंगे और इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास? 235.50 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आंसर आ जाएगा। तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.